तो वीडियो में बेसिकली हम डिस्कस करेंगे हरियाणा के जो वन है, जो जंगल वगैरह हैं, फॉरेस्ट और WILD life, इनके बारे में डिस्कस करेंगे। सो ये आपका इंपॉर्टेंट रहेगा आपका प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से भी और इंटरव्यू पॉइंट ऑफ व्यू से भी। तो हरियाणा सिविल सर्विसेज के इंटरव्यू में आप एनवायरनमेंट से रिलेटेड जो भी एस्पेक्ट होगा वो सारा का सारा इस वीडियो से कवर हो जाएगा, जो फैक्चुअल पार्ट होगा वो सारा। तो सबसे पहले जो हमारे पास जो नेशनल फॉरेस्ट पॉलिसी है, नेशनल फॉरेस्ट पॉलिसी, उसने ये बोला है कि किसी भी स्टेट का 20% पे आपके फॉरेस्ट होने चाहिए। किस पे? 20% पे फॉरेस्ट होने चाहिए, वन होने चाहिए। पर अगर हम हरियाणा की बात करें तो हरियाणा में 10% से भी कम के ऊपर आपको वन देखने को मिलेंगे। कितने? 10% से भी कम के ऊपर। तो हरियाणा में एरिया आपको पता है कि 44,212 स्क्वायर किलोमीटर हरियाणा का एरिया है। इस एरिया के अंदर सिर्फ पंद्रह सौ चौरासी स्क्वायर किलोमीटर पे आपको वन देखने को मिलेंगे। पंद्रह सौ चौरासी स्क्वायर किलोमीटर पे क्या देखने को मिलेंगे? वन। ठीक है। अब ये केवल 3.59% हुआ। कितना हुआ? 3.59% ऑफ द टोटल एरिया। तो ये तो बहुत कम हुआ। तो यहाँ से तीन चार इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट्स कौन सी बनती है कि मैक्सिमम परसेंटेज वाइज सबसे ज्यादा जो वन है वो कौन से जिले में है, कौन से डिस्ट्रिक्ट में है, मैक्सिमम परसेंटेज वाइज, तो वो आपको देखने को मिलेगा पंचकुला में। ठीक है। और परसेंटेज वाइज सबसे कम, सबसे कम आपको देखने को मिलेगा फतेहाबाद में। कहाँ पे? फतेहाबाद में। और उसके अलावा मैक्सिमम अगर स्क्वायर किलोमीटर में बात किया जाए कि मैक्सिमम एरिया कहाँ पे है, तो मैक्सिमम, मैक्सिमम एरिया आपको देखने को मिलेगा 395 की स्क्वायर किलोमीटर, ये आपको पंचकुला में। उसके बाद मिनिमम एरिया कहाँ पे है, मिनिमम एरिया आपको देखने को मिलेगा 15 स्क्वायर किलोमीटर। कहाँ पे? सिर्फ 15 स्क्वायर किलोमीटर, ये है पानीपत में। कहाँ पे? पानीपत में, पानीपत में। तो यहाँ से चार चीजें याद रखनी है, परसेंटेज वाइज और area wise. Area wise Panchkula और परसेंटेज वाइज पंचकुला आगे है, पर सबसे मिनिमम परसेंटेज वाइज फतेहाबाद है, एरिया वाइज मिनिमम आपके पास देखने को मिलेगा पानीपत। तो उसके बाद अगर हम बात करें पर्यावरण न्यायालय, तो ये भी हरियाणा में है। दो पर्यावरण न्यायालय आपको देखने को मिलेंगे। एनवायरमेंट कोर्ट, तो ये फरीदाबाद में एक देखने को मिलेगा, कहाँ पे? फरीदाबाद में, और दूसरा देखने को मिलेगा हिसार में। तो आपसे स्टेटमेंट पूछी जा सकती है कि पर्यावरण न्यायालय वो गुड़गांव और पंचकुला में है, पर्यावरण न्यायालय फरीदाबाद और हिसार में है, या फिर नीचे ऑप्शंस में यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट्स चेंज हो जाएंगी। तो ये चीज़ ध्यान में रखनी है। अब एक तो होगी national forest policy. National forest policy में क्या बोला जा रहा है कि 20% फॉरेस्ट होने चाहिए किसी भी स्टेट में। अब एक हरियाणा ने खुद अपनी पॉलिसी बनाई, राज्य वन नीति, स्टेट फॉरेस्ट पॉलिसी, राज्य वन नीति। तो इसमें बेसिकली क्या बोला गया कि हरियाणा में देखो नेचुरल रूप से जो फॉरेस्ट होने चाहिए वो तो है, वो तो है ही नहीं, वो बहुत कम है। और इस फॉरेस्ट पॉलिसी में क्या टारगेट रखा गया कि हरियाणा का जो फॉरेस्ट कवर है वो 20% तक इंक्रीज करना है। कितना इंक्रीज करना है? 20% तक इंक्रीज करना है, ताकि एक बैलेंस बनाया जा सके, एक नेचुरल बैलेंस बनाया जा सके। तो दो स्कीम्स याद रखनी है, एक तो तो आपसे पूछा जाएगा कि हरियाणा में अगर मान लो कि आपका एनवायरनमेंट से रिलेटेड कोई भी टॉपिक है तो आपसे पूछा जाएगा कि हरियाणा में जैसे कि फॉरेस्ट कवर बहुत कम है तो इसके लिए सरकार ने कोई योजना निकाली है? तो हाँ निकाली है, सरकार ने निकाली है हर घर हरियाली योजना, हर घर हरियाली योजना ये निकाली है। सरकार ने राज्य वन नीति भी बनाई है, हर घर हरियाली योजना 2015 में बनाई थी, ठीक है। तो इस योजना के तहत जो भी लोकल लोग रहते हैं उन्हें शहतूत, बेरी, बड़, पीपल, जामुन के विकास पर बल दिया है कि ये इन सब के ऊपर लगाने, और तीन करोड़ पौधे लगाने का निर्णय लिया था, तीन करोड़ पौधे लगाने का निर्णय लिया था। तो ये चीज ध्यान में रखना है। पंद्रह जुलाई को हरियाणा में क्या मनाते हैं? तरु दिवस मनाते हैं। क्या मनाते हैं? तरु दिवस मनाते हैं पंद्रह जुलाई को। पचपन के करीब आपको हर्बल पार्क डेवलप किए, पचपन के करीब क्या डेवलप किए? Herbal park. तो ये सब किस लिए किया? ये फॉरेस्ट कवर या फिर एनवायरनमेंट में एक बैलेंस बनाने के लिए किया। उसके बाद अगर हम देखें तो हरियाणा में Haryana state pollution control board ये भी बना। एक होता है सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड, एक स्टेट का खुद का बना हुआ है। तो ये 1974 में एक एक्ट आया था, उसके अकॉर्डिंगली ये बना था। तो आपको सिर्फ इतना याद रखना है कि स्टेट पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड कब आया था? 1974 में आया था, 1974 में। उसके बाद अगर हम WIld life सेंचुरीज की बात करें, ये सबसे इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। यहाँ से आपके पास चार WIld life सेंचुरी दी होंगी और चार डिस्ट्रिक्ट दी होंगी। यहाँ पे मैच the following करने के लिए क्वेश्चन बन सकते हैं। तो आ, सबसे पहले आपके पास आपको नाम ध्यान में रखना है Saraswati, Saraswati WIld life sanctuary. फिर आपको ध्यान में रखना है नाहर WIld life सेंचुरी। फिर आपको ध्यान में रखना है अबूब शहर WIld life sanctuary, Abub शहर WIld life सेंचुरी। फिर भिंडाबास, भिंडाबास, ठीक है, भिंडावास। और उसके बाद आपको ध्यान में रखना है खापड़बास, खापड़बास, ठीक है, ये वी होगा वास, ठीक है। उसके बाद कालेसर, कालेसर। और उसके बाद है वीर शिकारगढ़, वीर शिकारगढ़, ठीक है, WIld life सेंचुरी। फिर है Chhilchhila WIld life sanctuary, Chhilchhila WIld life sanctuary. तो सबसे पहले सरस्वती कहाँ पे है? सरस्वती आपके सामने ऑप्शंस में कुरुक्षेत्र या कैथल, कहाँ पे मार्क करोगे? सरस्वती कहाँ पर है? सरस्वती कैथल में है, Saraswati WIld life sanctuary Kaithal में है। नाहर आपको कहाँ पे देखने को मिलेगा? रेवाड़ी में। नाहर कहाँ पे देखने को मिलेगा? रेवाड़ी में। तो जैसे मर्जी याद रखना, लास्ट जो है वो र से खत्म हो रहा है, र से शुरू हो रहा है। अबूब शहर कहाँ पे देखने को मिलेगा? सिरसा, सिरसा, सिर पे अब्बू ने हाथ रखा, सिर पे हाथ रख के अब्बू ने आशीर्वाद दिया। भिंडावास, खापड़वास आपको एक में देखने को मिलेगा झज्जर में। कहाँ पे? झज्जर में, ठीक है, भिंडावास, जिसके एंड में वास आ रहा है वो सारा आपको झज्जर में देखने को मिलेगा। उसके बाद कालेसर, कालेसर यमुनानगर में, कालेसर कहाँ पे? यमुनानगर में। और वीर शिकारगढ़ पंचकूला में, वीर शिकारगढ़ पंचकूला में। छिलछिला क्या हुआ? युद्ध के टाइम पे लड़ाई करते टाइम सबकी कोहनियां छिल गई, तो वो कहाँ पे हुआ था? कुरुक्षेत्रा में, कुरुक्षेत्रा में। तो ये सारी की सारी WIld life सेंचुरीज है, इंपॉर्टेंट है। उसके बाद अगर हम National Park की बात करें तो हरियाणा में एक आपको सुल्तानपुर National Park देखने को मिलेगा। 1989 में इसे National Park बनाया गया। ये जो माइग्रेटरी बर्ड्स है उसके लिए फेमस है। किसके लिए? माइग्रेटरी बर्ड्स के लिए फेमस है, आपको देखने को मिलेगा ये, ठीक है। साइबेरियन सारस इसमें सबसे इंपॉर्टेंट है। इसका जो एरिया है वो 1.43 स्क्वायर किलोमीटर है, 1.43 स्क्वायर किलोमीटर। उसके बाद अगला जो बना वो बना Kalesar National Park. Kalesar National Park ये लाल जंगली, जंगली मुर्गों के लिए फेमस है। 2003 में जब वर्ल्ड कप हुआ था तब उस साल कालेसर National Park बना था। तो एक है सुल्तानपुर उन्नीस सौ नाइनटीन एट्टी नाइन के बाद 2003 में ये बना। तो ये दोनों इंपॉर्टेंट है आपके पास। उसके अलावा तीन चिड़ियाघर है, पीपली में देखने को मिलेगा एक आपको, दूसरा रोहतक में, ठीक है, तीसरा भिवानी में। रोहतक, भिवानी और पीपली में, तो तीन चिड़ियाघर देखने को मिलेंगे। नेक्स्ट दो कंजर्वेशन रिजर्व भी देखने को मिलेंगे। क्या देखने को मिलेगा? दो कंजर्वेशन रिजर्व। तो बेसिकली WIld life sanctuary और National Park तो बहुत लोगों ने कवर कर रखे होते हैं, पर ये दोनों दो कंजर्वेशन सेंटर आपको कहाँ पे देखने को मिलेगा? एक सरस्वती, कौन सा? एक सरस्वती। दूसरा आपको देखने को मिलेगा बीरबारा, कौन सा? बीरबारा। तो बीरबारा वाला जींद, जींद में आपके पास, और सरस्वती वाला कैथल एंड कुरुक्षेत्र में, कैथल एंड कुरुक्षेत्र में दो कंजर्वेशन सेंटर, संरक्षण केंद्र बोलेंगे इसे, ठीक है। उसके बाद प्रजनन केंद्र, कौन सा? प्रजनन केंद्र। तो प्रजनन केंद्र आपके पास सात आठ है, सारे देखते हैं। चिंकारा, चिंकारा का कहाँ पे है सोच के देखो एक बार आप। मगरमच्छ का कहाँ पे है? मगरमच्छ का कहाँ पे मिलेगा? मयूर का, मोर का कहाँ पे मिलेगा? मोर का, ठीक है। ब्लैक बक, ये सबसे इंपॉर्टेंट होने वाला है ब्लैक बक का। ब्लैक बक का आपको देखने को मिलेगा कुरुक्षेत्रा में, और मोर का कहाँ पे देखने को मिलेगा? रेवाड़ी में, रेवाड़ी में मोर का देखने को मिलेगा। मगरमच्छ का कुरुक्षेत्रा में, चिंकारा का भिवानी में, भिवानी में। ऐसे याद रख लो, भिवानी के मोस्टली लोग उसमें है, बॉक्सिंग में है, तो वो चीखे मारते हैं, ठीक है। और गिद्ध का पिंजौर में, गिद्ध का कहाँ पे? पिंजौर में, पिंजौर या फिर पंचकुला भी कह सकते हो आप इसे। उसके बाद फिसेंट या फिर red jungle fowl, red jungle fowl, ठीक है। रेड जंगल फाउल कहाँ पे? पिंजौर में, ये भी पिंजौर में है। चिंकारा भिवानी में, मगरमच्छ का कुरुक्षेत्रा में, मोर का रेवाड़ी में, ब्लैक बक कुरुक्षेत्रा में। ब्लैक बक ये सबसे इंपॉर्टेंट है, ब्लैक बक वाला आपके पास पिपली कुरुक्षेत्रा में। उसके अलावा हाथी पुनर्स्थापन एवं अनुसंधान केंद्र भी है। हाथी के ऊपर रिसर्च सेंटर है, वो कहाँ पे देखने को मिलेगा? यमुना नगर में, यमुना नगर में है ये हाथी के ऊपर। तो ये सारा एनवायरनमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से आपके पास जो कुछ भी था हरियाणा के वन, वन्यजीव, WIld life sanctuary, National Park, वो सारा होपफुली हमने हरियाणा सिविल सर्विसेज के पॉइंट ऑफ व्यू से कवर कर लिया। बहुत माइन्यूट डिटेलिंग की ज़रूरत नहीं है, जितना हमने इस वीडियो में कवर किया that is more than enough. Hopefully आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। कमेंट बॉक्स में बताइए कि आपको ये वीडियो कैसी लगी।